पंदरा साल लंबे अंतराश्टी क्रिकेट का आपका करियर है और दिसंबर 2018 में आपने पॉलिटिक्स में एंट्री कर दी तो आपकी नजर में बहतर क्या है पॉलिटिक्स ये क्रिकेट आपने पहले ही बहुत मुश्किल सवाल पूछ लिए है देखें मैं गईना के प्रोफेशन से तो क्रिकेटर हूं क्योंकि मैंने क्रिकेट में जादा लंबा इस समय बिताया लेकिन कहीं अगर दिल से अगर आप पूछें पॉलिटिक्स मैंने इसलिए जोइन करी थी और ये मैंने पहले भी बोला है बहुत ये सवाल मुझसे पूछा गया है कि मैंने पॉलिटिक्स क्यों जोइन करी उस थरीके से आप जमीन पर उतरके अगर देश को आगे लेके जाने के आप में हिम्मत है तो वो एक कारण था कि मैंने पॉलिटिक्स जोइन करी थी क्योंकि जो मेरा भाव देश के प्रती है वो मैं दिखाना चाहता था लोगों को और मैं काम करके दिखाना चाहता था ऐसे नहीं कि इसी कमरे में बैठ के या फिर कोई ट्वीट करके या अपने फॉलोईज बढ़ा के ये आपने एक दिल्चस बात बोली लेकिन अगर हम politics की बात करें तो दिल्ली का तापपान तो बहुत बड़ा हुआ है और उसका असर हमें राजनीती में भी दिख रहा है पॉलिटिक्स में भी दिख रहा है वो वादे मैंने नहीं किये थे वो दिली के मुख्य मंत्री नहीं किये थे वो और उन रिकॉर्ड है इसमें कोछ छुपा नहीं है कि सौ स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिडल दिली को लंडन, पारिस, न्यू यॉयॉक पता नहीं क्या क्या वादे किये गए थे आप मुझे बताईए आप कहते हैं कि दिली में एजुकेशन में करांती आई है तो फिर आकड़े क्यों नहीं देते आप ये बताईए आपने पिछले 8 साल में कितने स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिडल खोले हैं जब आप उनसे ये सवाल पूछते हैं कि वैसे तो आप बड़े शांत रहते हैं लेकिन केजरिवाल जी का नाम आते हैं या गुस्सा आजाता है आपको क्योंकि दिली मेरे दिल में बसती है मैं दिली में पैदा हुआ मैंने दिली में पढ़ाई करी मैं दिली के लिए खेला चितना मैंने नम कमाया चायए वह अच्छा कमाया, बुरा कमाया जो भी मैंने देश के लिए किया वो दिली के बतालत किया के कि ना के मुझे याद है जब पहली बार दिली के मुख्यमANत्री एलेक्शिन लड़ रहे थे और ये शायद बहुत बार आम आदमी पार्टी इसको बोलेगी भी और चलाएगी भी कि मेरी मदर ने भी उनको वोड दिया था मेरी मदर को भी ये लगता था कि शायद एक ऐसा व्यक्ति आ रहा है जिसने जो प्रॉमिस किया है वो फुल्फिल करेंगे तो अब आपके मदर के कहती है जो दिल्ली के जनता कहती है मैं एक तस्वीर दिखाना चाहता हूँ वो आप तस्वीर आप भी उस तस्वीर मौजूद है दिल्ली के एलजी भी मौजूद है वो तस्वीर स्क्रीन पर आएगी वो तस्वीर को प्ले कर लेते हैं यह तस्वीर आ रही है अब आप देखे इस तस्वीर में क्या हो रहा है आप पीछे खड़े हैं अरविंद केजिरिवाल खड़े हैं और एलजी साब खड़े हैं एलजी साब उनको हाथ से पीछे कर रहे हैं और इसी कारेकरम में आप भी दिखने हैं वाइट शर्ट में यह जो credit war है ना यह इस देश को आगे लेके कहीं नहीं जाएगी ना दिल्ली को आगे लेके जाएगी कि यह मैंने बनाया है, आपने बनाया है, किस ने बनाया है credit का मतलब आपने एक चीज़ बना दी ना तो लोगों को उसकी तारीफ करने चीज़ आप अपने मूँ खोल खोल के उसकी तारीफ करेंगे, देखीज़ हमने बनाया है साड़े चार सो करोड की यूनिवरस्टी आपने चार्स करोड उपे दिया और आपने बनाये, जब कभी ऐसी चीज़ हुई है तो ये अंत बहुत पास है इस चीज़ का आप करें अंत बहुत पास है लेकिन केजरीवाल भावुक भी हो गए थे मनीज सिसूडिया को याद करके, वो तस्वीर बेर दिखाना जाता हूँ, वो काफी रोए मतलब इमोश्टल हो गए और उन्होंने बोला कि मुझे आज मनीज सिसूडिया की याद आ रही है ऐसा आप लोगोंने क्या कर दिया है कि वो भावुक हो गए है, वो क्लिप देख लेते हैं आडियो प्ले करिए ज़रा इस जी, जी, हलका ambience सुन सकते हैं, जिसमें केजरिवाल की आखों में आसू है ऐसा क्या कर दिया है आप लोगोंने उनको रोना पड़ा काश ये इसी तरीके से रोते जब इन्होंने मेरे अगेंस्ट अलिगेशन लगाई थी जब मैं अपना election campaign में, जब मैं politics में आए ही आया था और आप सब जानते होंगे किस तरीके की allegation लगाई थी और जो education minister है आज दिली की, उन्होंने नहीं allegation लगाई थी कि मैंने कोई pamphlet फेरा आया था आतिशी मार लेना उससे दो महीने पहले मुझे पादमर्श्री का वाड मिला था और दो महीने बाद मेरे ओपर क्या क्या allegation लगी थी काश दिली के मुख्य मंत्री इस तरीके से उस दिन भी रोई होते अरे बीजिपी ने क्या ऐसा कर दिया है इमांदार है मनीशी सोडिया भगत सिंग है मनीशी सोडिया देखो मैं आपको बताता हूँ एकसाइस पॉलिसी इग्जाट के है यहाँ पर यूथ भी बैठ है एकसाइस पॉलिसी लेके आने का मतलब सिरफ यह था कि 2% से 12% कमिशन बढ़ाने का सिरफ मकसद यह था कि आप पैसे कमाके पंजाब में गोवा में बाकी स्टेट में लेक्शन लड़ सको अगर आप इतने ही साफ सुतरे थे अगर आप इतने ही भगत सिंग जी को अपना अदर्श मानते हो तो फिर वो एक्स हाई्स पॉलसी वापिस क्यों ली गई हमने तो सिरन एक सवाल पूचा था sırता sh यापके दो मिनिस्टर जील में बैटे और अगर अभी तक बेल नहीं मिल रही कोट तो इंडिपेंडेंट है और तो फेल है जुडिश्री तो फैर है उसके बावजुद आपके जो डेपडी सी एम थे उनको अभी तक क्यों नहीं मिल रही है बेल ओपन एंड शट केस है जब पैसा कमाया है गलत तरीके सवाल पैसे का नहीं है सवाल वक्त का है टाइमिंग का है जब दिल्ली की जनता करोना की वजे से कोविड की वजे से घर घर भठकरी थी उस वक्त पे अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी इंसानियत या फिर emotion है दिल्ली के प्रती और इस देश के प्रती तो आप यह कह सकते थे आपका एक basic अगर आपके emotions हैं तो आप खुद खड़े होके कह सकते थे यह जो renovation है यह आप चार साल बाद भी कर सकते हैं अभी जो पैसा लग रहा है यह जबरदस्ती कर दिया हो कोई चीछ जबरदस्ती होती है मेरे घर में कोई जबरदस्ती घुचके इन और रेनोवेशन तो करा नहीं सकता मेरे बंगले में तो आज तो कोई renovation नहीं हुई आप जाके देख सकते हैं मेरे बंगले में किस तरीकी की renovation वी है आप खुद अपनी आखोंसे आप तो देश भी देश घुमें हैं कभी आट लाग का पड़दा दिखा है आपने मैं जानना चाता हूँ आपसे आप international cricket के लिए बहुत अच्छी जगा पर भी रुके होंगे मतलब कभी देखा आट लाग का पड़दा खुल जा सिम्सिम टाइप का दर्वाजा देखे यह अपने आपको आम आदमी पाटी कहते थे आम आदमी कहते थे अपने आपको यह याद रखना बहुत जरूरी है य इन्होंने यह भी वादे किये थे कि ना हम घर लेंगे गाड़ी लेंगे ना बंगला लेंगे यह वही लोग हैं सच्छाई है कि दिल्ली उनके लें सिर्फ एक मिल्किंग काउ की तरह हैं पहले यह तो अब नेतागिरी की बात थी अब थोड़ी क्रिकेट गिरी की बात कर ल कितरा नहीं है जो 80-90 साल तक काम करते हैं जो 70-70 साल तक आक्टिंग करते हैं 35 साल की उमर में सिर्फ 15 ही लोग इंडिया के लिए खेलते हैं बाकी लाखों बच्चे हजारों बच्चे खेलते हैं क्रिकेट तो उनके लिए फानाशल सेक्यूरिटी कितनी इंपॉर्टन है उन क्रिटिकल अप्रोच को आप कैसे देखते हैं उस क्रिटिकल अप्रोच को शायद ये बहुत लोग नहीं बोलेंगे और में को बोलना चाहिए क्योंकि मुझे लगता है यही सचा है और यह सच दुनिया के सामने आना चाहिए जी हमारा देश टीम ऑपसेस्ट देश नहीं है इंडिविज्वल अपसेस्ट देश है हम इंडिविज्वल्स को अपने टीम से बड़ा मानते हैं बाकी देशों में चाहिए इंग्लंड अस्टेलिया न्यूजिलन ने टीम बढ़ी है इंडिविज्वल बड़ा नहीं है और यह जो सारे स्टेक हॉल्डर्स हैं ना इंडिन पचास रन बनाए, मैंने पचास रन बनाए, पूरा दिन अगर आप मुझे दिखाएंगे, तो सारी जनता को यह लगेगा, मैं ही स्टार हूँ, आपको क्या बोला जाएगा, कि आप बड़े अंडर रेटेट खिलाडी हैं, अंडर रेटेट किस कौन बनाता है, अंडर रेटे यह जतनी मैंने मेहनत करी है, अगर आप, अगर आपकी प्रफॉर्मेंस को, आपको क्रेड़ेट नहीं दिया जाएगा, तो हमेशा आप अंडर रेटेट ही रहेंगे, और यह सबसे बड़ी सचाई है, और तब ही हम आगे जाके, बहुत लंबे समय से, अभी तक, ICC टौनमे आएगी, कि आपको इन में से कौन लगता है, जो इंडिया खेल सकता है, मुझे लगता है, तिलाक वर्मा के पास अबिलिटी है, तिलाक वर्मा, मैं उनको जानता नहीं हो, किस तरीके के इंडिविजुल है, लेकिन जितना थोड़ा बहुत, मैंने IPL में सुना है, कि बहुत अगले युवरात सिंग बन सकते हैं, किसी को कुछ बनने की जुरूत नहीं है, आप सिरफ अपने आपको जो आप वही बन जाए, वो बहुत बड़ी शीज़ है, चलिए अगली तीन तस्वीर आगे है, रितुराज गायकवाड, रिंको सिंग और यशाष्वी जैसवाल, मे अगले वर्ड कप के लिए अगले वर्ड कप के लिए और रिंको सिंग की कहानी बड़ी इंस्पारिंग है, कुछ बताना चाहिए हैं, और उन्होंने प्रदशन भी बहुत अच्छा किये, लेकिन वक्त दीजिए, एक सीजन में किसी को सिलेक्ट मत कीजिए, उनको जाके महीने आईपेल को इतना सीरिस्टी ले ले लेते हैं, जो भी अच्छा करता है, इसको इंडिया खिला दो, यह श्यस्वी जैसवाल ने सिरफ आईपेल में अच्छा नहीं किया, तुमेस्ट्री क्रिकेट में 200 बनाए, तीन सो बनाए, वन डे क्रिकेट में 200 बनाए, विजए ट्रोलिंग होती है, ओफिशल ट्रोलिंग मैं बोलता हूं, जिसमें हम देखते हैं कई बड़े-बड़े लोग ट्रोल करते हैं किसी व्यक्ती को, मैं हमने लेटर्स रेखा, नवीन अलहक को ट्रोल किया, उस हद तो तब हो गई ज़ा शुबन गिल की सिस्टर को ट्रोलर्स ट्रोल किया, जिसमें अगर इस देश में जो सबसे बड़ा कारण बनेगा यूथ का डिप्रेशन का वो है सोशल मीडिया, अगर यूथ डिप्रेशन में जाएगा तो वो सोशल मीडिया है, और कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा, वो चीज सच नहीं है जो खरीदी जा सके, आप ट्रोल्स खरीच सकते हैं, आप फॉलोवर्स खरीच सकते हैं, आप बोट्स खरीच सकते हैं, तो जो चीज बिकाओ होती है, वो सच कैसे हो सकती है, सोशल मीडिया पर आप रहिए, मैं मना नहीं कर रहा है कि आप सोशल मीडिया पर मत रहिए, लेकिन सोशल मीडिया को अपनी जिन्दगी का पार्ट मत बनाई है आपको बुरा लगा जब शुब्मन गिल की सिस्टर को ट्रोल किया गया जब नवीनु लहक के साथ ही हुआ जो ट्रोल कराते हैं उनके लिए और जो ट्रोल करवाते हैं वो भी एक दिन ट्रोल होंगे मैं पैसे खर्च करके बहुत बार यह सवाल मुझसे पुछा गया है अमीज जी और यह बहुत वैलेट सवाल है इसने शाहिए मैं थोड़ा वक्त लूँगा कि आप क्यों नहीं सोचिल मीडिया पर पैसे खर्च करते हैं और लोगों को ट्रोल कराते हैं या लोगों के लिए नारेटिव क्रिएट करते हैं और शायद मैं बहुत लोगों से जादा पैसे खरच कर सकता हूँ जो लोग इस तरीके से पैसे खरच करते हैं ट्रोल करवाने के लिए तूसरे की इमेज खराब करने के लिए मैं कर सकता हूँ लेकिन मैंने अपनी जिंदगी सच पे जीने के प्रामिस किये हम पांच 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 हजार लोगों को रोज अगर एक रुपए में खाना खिलाते हैं तो उसकी कॉस्ट है अगर मैं वो पांच हजार लोगो का खाना बंत करके कि वही पैसा सोचल मीडिया पे लोगों को ट्रोल या अपनी इमेज बहतर करने के लिए लगा दू तो शायद आज मैं भी उसी तरीके का ब्रांड होता लेकिन मेरे लिए वह 5,000 लोग जो भूके हैं उनका पेड़ भरना बहुत जरूरी है क्योंकि मेरे घर में दो चोटी जाते थे अगर आपके पास पैसे जादा है तो आप ट्रोल मत कराईए लोगों को खाना खिला दीजिए लेकिन एक समस्या बड़ी है और इन सबकी भी होगी और और व्यूज जो व्यूवर्ज है हमारे उस पार टेलिविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं जो करोड़ों पचास सेकिंड में अक्ष्यकुमार बनना चाहता है ऐसे कैसे हो जाएगा बहुत गलत व्यक्ति से सवार पूछे क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में आज तक कोई रील नी बनाई आप जाके देख सकते हैं जो भी मेरे सोशिल बीडिया काउंट से कि अगर मैंने एक भी र बनाई halo मुझे रील बनानी आती ही नहीं है जैनॵैलाइब आप देख सकते हैं जा कि यह बनाते हैं उनके लिए क्या करते मैं यह बलो यह तो यंग है हम तो कई स्टार्स को देखते हैं क्योंत Tutaj कि उसकीू देखे हैं जो रील ही अपना जीवन चला रहे हैं देखें मैंने जैसे बोला था मैंने बहुत important message दे दी है आप social media पे रहे हैं मेरी बात मत सुनिए कि मैं क्या चाहता हूँ आप किस तरीके से social media को देखते हैं वो जरूरी है क्योंकि addiction किसी भी चीज़ की बहुत बुरी है चाहिए वो addiction किसी भी चीज़ की चलिए अब मैं एक ऐसे सवाल पर आता हूँ जो शायद आपसे कई बार off the record पूछा गया होगा लेकिन पहली बार ये on record मैं पूछ रहा हूँ आपसे एक मई की रात जगा थी लखनव का इकाना स्टेडियम IPL मैच था लखनव सुपर जाइंट्स और RCB का उस मैच के बाद ऐसा क्या हुआ था कि उसकी चर्चा अभी तक और सायद कितने और महीनों तक होती रही है देखें मेरी cricket field में बहुत लड़ाईयां हुई है ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाईयां नहीं हुई है लेकिन मैंने हमेशा उस लड़ाई को या argument को cricket field तक ही सीमत रखा है दो लोगों के बीच में argument हुआ और वो cricket field तक ही रहना चाहिए उसके बाहर नहीं जाना चाहिए बहुत लोगों ने बहुत चीज़े बोली बहुत लोगों ने TRP के लिए बहुत चीज़े डिमांड भी करी कि आप interview कर लीजिए आप clarify कर लीजिए जो चीज दो व्यक्तियों के बीच में हुई है उसको clarify करने की कोई जरूत नहीं है और वो क्रिकेट के फील में हुई है मैदान के बीच में हुई है और अफ दे फील नहीं हुई शायद अगर अफ दे फील भी होती या भार भी होती तो उसको अब लड़ाई कहते हैं दो व्यक्ति अपनी टीम के लिए रिस्पेक्टिवली जीतना चाहते हैं और दोनों के पास राइट है जीतने का लेकिन अगर आप बताना चाहिए हुआ क्या था उस राद देगे मैं सिर्व इसको इतना elaborate करूँगा और इससे जादा नहीं करूँगा कि जो मैंने किया वो मैं इसको बिल्कुल एंडोस करता हूँ क्योंकि मैं उस व्यक्ति के लिए करा था जो उस मैच में बिल्कुल ठीक था अगर मुझे लगता था कि नवीन उलहक ने कुछ गलत नहीं किया था तो वो मेरा फर्ज बनता था कि उस व्यक्ति के साथ खड़ा होना और वो मैं आखरी दम तक खड़ा हूँगा चाहे वो नवीन उलहक हो चाहे याँ पर आप में से कोई भी होगा अगर मुझे लगता है कि आप ठीक हो तो मैं आपके साथ खड़ा हूँगा और यही मुझे सिखाया गया है और यह मैं हमेशा करूँगा और इसी तरीके से अपनी जिन्दगी जीता हूँ अब बहुत लोगों ने बहुत चीज़ें बोली कि नवीन उलहक को सपोर्ड कर रहे हैं अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं करें कोई मेरा और दूसरे का प्लेयर नहीं था अगर मेरी टीम का प्लेयर वी गलाद होता है अगर मुझे लगता था कि वो ठीक थे तो मेरा पूरा फर्ज बंदा था तो आपने एक स्टैंड लिया बिल्कुल और मैं हमेशे अपनी जिन्दगी इसी तरीके से जीता हूं और जीता रहूंगा पारत बता की तरीके लेकिन आज के दौर में लोग स्टैंड लेने से डरते हैं और मैं एक सवाल आपसे पूछटा आता हूँ और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा, बहुत सारे लोगों ने मीडिया में भी बहुत कुछ बोला, मैं डिटेलिंग में नहीं आऊँगा, लेकिन विराट कोली और गौतम गंभीर का रिष्टा क्या है, क्योंकि इस रिष्टे म में हमने मिठास भी बहुत देखिए एक टाइम पर आपने अपना मैन अफ देखा हुआ है नहीं देखा हुआ है यह सवाल मुझसे नप MS Dhoni के लिए भी पूछा जाता था कि आपको MS Dhoni का क्या रिष्टा है जो रिष्टा मेरा MS Dhoni का है वही रिष्टा मेरा और विराट कोली का है मेरी लड़ाई विराट कोली या MS Dhoni या XYZ किसी खिलाडी से परसनल नहीं है लड़ाई सिरफ मैदान के बीच की है वो भी जीतना चाते हैं और मैं भी जीतना चाता हूँ और वो लड़ाई मैदान तक ही रहनी चाहिए मैं आज भी उन सारे खिलाड़ियों की इज़त करता हूँ जिनके साथ मैं खेलाँ चाहिए वो एक मैच खेले हूँ चाहिए वो सवा मैच खेले हूँ जिन्होंने जिन्होंने देश के लिए नाम रोशन किया है जी आप दोनों ही महान खिला रही है और मैं आपकी बात की रिस्पेक्ट करता हूं कि आपने बोला जो फील्ड पे हुआ मैं उसके उपर नहीं बोलूगा मैं उस बात की रिस्पेक्ट करता हूं लेकिन क्योंकि अब खाने को लेकर कोई चर्चा होती थी कि हमने सुना कि युवराथ सिंग खाने का ओडर अपने इसाब से करते थे मतलब कुछ आगर आप बताना चाहे तो नहीं नहीं मैं भी बहुत 2007 में कि विरंदर सेवाग ने और रिकॉर्ड बोला है कि एक महीने हम साथ आफरिका थे नहीं घर venom कि एक एकम महीने मैंने और श्रीवाग ने नष्च ओर दिनर किया था और हमने एक ही और क्या सेंट खाना एक महीना है आप जब भी मैनने रूम सिर्वेस और किया बैला को आन पालक और दाल भू मखनी यहां विज गे गें, मैंने बीज दिन सेम लांच और डिनर किया है बीज दिर बीज दिर नहीं होते थे आप खाते हैं मैंने बॉर होता था वो बॉर हो जाते थे तो वो बोलते नहीं थे कुछ और मंगवा दो भाई आच बोलते थे लेकिर वो एक क्योंकि में को वो पसंद था इसलिए मैं मंगवाता था क्योंकि वो मेरे रूम में ही आगे खाते थे इसके अलावा इर्फान पठान भी है युवराज सिंग भी है तो जादा खाने का शौकीन को था घूमने का शौकीन को था इरफान पठान बहुत खाने के शौकीन, अभी भी शौकीन है, Şimdi अब ज़ाधा शौकीन होंगे क्योंकि मैं कंसे कई rights should we onion को में यहां सब्सक्राइब का और उसके तर तुन के शौकीन है यहां आगे और पर्टी का कौन था के पहुआं कीゃ बहुत और जैकर क्रिकेज किसे लेकिन कमाल के खिलाडी भी थे युवराद सिंग मुझे लगता है हिंदोस्तान की क्रिकेट के फिर अगेन अंडरेटेड इसले कौँगा क्योंकि मीडिया ने उतनी उंकी तारीफ नहीं करी जितनी बाकियों की करी शेयर दो वर्ड कप अगर किसी ने जिताएं हूं वो बहुत बड़ी बात आप करें और एक और बात क्योंकि युवराद सिंग की बात चली है तो दूर तक जाएगी और युवराद सिंग को कैंसर हो गया था लेकिं वो तब भी खेलते रहे थे इसलिए युवराद सिंग के लिए तालिया इस बंच से बनती है क्योंकि कैंसर होने के बाद वो व्यक्ति खेलता रहा और मैंने मैं युवराद सिंग के साथ अंडर 16 से लेके इंडिया तक खेलाओं अंडर 16 वो पंजाब के लिए खेलते थे मैं दिल्ली के लिए खेलता था वो अंडर 19 इकटे खेले फिर अगेंस्ट खेले मैंने उससे ज्यादा टालेंटेट खेलाडी आज तक मुझे नहीं पता आगे क्या होगा आज तक अभी तक हिंदोस्तान में पैदा होता हुआ नहीं देखा बहुत अनफॉचनेट थे कि वह सोवाट टेस्ट मैश नहीं खेल पाए क्योंकि वह उस एरा में खेला था जब विरिंदर सेवाग मैं राहुल और वह तोड़ते वह खुद नहीं जानते और आपने जहां तक सवाल किया मैंने वह देखा था किस तरीके से वह सफर करे थे 2011 में उसके बावजूर इस तरीके की उनकी प्रफॉर्मेंस रही है वह हमेशा ही कहते हैं कि मैंने वर्ल कप जिताया लेकिन मेरा मानना यह था कि ह हमारे को अगर वर्ल कप तक फाइनल तक अगर कोई लेके आया चाहिए वो टी-20 वर्ल कप हो यह वो 2011 का वर्ल कप हो तो युवराद सिंग दोनों टॉनमेंट में शायद मैन अव टॉनमेंट है वो एक्जाट्टि मुझे बगाना लेकिर फिर अनपॉचुनेट है कि हम बात प्राटिंग प्यार और सिरफ एक इंडिविज्वल को बाकियों से बड़ा दिखाना और बाकियों को छोटा दिखाना तो अंडरेटेड कोई नहीं होता अंडरेटेड सिरफ प्यार और दिखाने का प्रयास होता है यह आपको भी पता है यह आपको पता है कि 2007 और 11 वर्ल होता है एक बात तो ये भी कही जाती है मैं आऊंगा इस विश्य पर कि दो हजार उन्ने सो तरासी में जो हम वर्ड कप जीते हैं उसमें कपिल देव और मोहिंदर अमर्नाथ का बहुत बढ़ा रोगत से किसी को पता है कि फाइनल में महिंदर अमर्नाथ जी थे ये प्रॉब्लम है क्योंकि आज तक सिरफ एक ही तस्वीर दिखाई जाती है 1983 की कि कपिल देव जी वो ट्रॉफी उठा रहे है मोहिंदर अमर्नाथ जी की भी दिखा दीजिए दो सेमी फाइनल और फाइनल में मानो दमाश थे आज इस बाद्यम से हम तस्वीर भी दिखा रहे हैं मोहिंदर अमर्नाथ और कपिल देव की और में और रिकॉट करें जाता हूँ कि अपने जीवन में कभी यह नहीं सोचा था कि कोई खिलाडी एक पान मसाला की आड़ करेगा और डिसपोइंटिंग इसलिए क्यों कि मैं बार बार एक ही चीज़ कहता हूँ और कहता रहूँगा कि अपने रोल मॉडल बहुत सोच समझ के चुनना नाम जरूरी नहीं है काम जरूरी है वो ही भी हो आप अपने नाम से नहीं पैचाने जाते हैं आप अपने कामों से पैचाने जाते हैं करोडो युवाओं को देख रहे होंगे और पैसा इतना important नहीं है कि आप किसी पान मसाले की याड़ करेगे बहुत और तरीकें पैसा कमानेगे और शायद अगर थोड़ा पैसा छोड़ना भी पड़े क्योंकि आप बहुत युवाओं की रोल मॉडल हैं तो छोड़ने की हिम्मत होनी चाहिए और मैं अपने आपको कोई उस शेली में नहीं लेके जाना चाहता है 2018 में जब मैंने step down किया था Delhi Capitals की captaincy से तो मैंने 3 करोड रुपे छोड़े थे और वो 3 करोड रुपे मैं ले सकता था लेकिन मैंने इसलिए छोड़े थे क्योंकि मैं हमेशा यह मानता हूं I should only get what I deserve not what I want आप पान मसाला की आड़ करें अमी जी आप बताईए अक्षे कुमार ने आड़ करी फिल्म स्टार आड़ करते हैं तो हम इतना उनके बारे में उनको क्रिटसाइज करते है किसकी अपॉलजी आई अभी तो शायद यह सुनने के बादा है किसने इस बारे में बात करी आप इतना बड़ा न्यूस चैनल लगाते हैं बताई यह एक खिलाडी ने बात करी और आप देश भक्ती की बात करते हैं आप नाशनलिजम की बात करते हैं आप आप इंडिया फि जो है बाइस साल का बच्चा या फिर कोई युवा कहलारी पांवसालिक की याड करने लग जायए की सीमें दम होगा उसको मना करने का वो भी तो कल उटके यह कह सकते हैं कि आप भी तो करते थे आपने भी तो लेजंड्स कर रहे हैं, आपने भी तो करा था, तो आप क्या train set कर रहे हैं, छोड़ने की हिम्मत, आपके तो दोस्ता है, फोर्म ठाके लिए बोल सकते कि क्यों कर आप ले, देखे वो बहुत परस्नल है, वो बहुत परस्नल डिसेजन है, और एक व्यक्ति की सब सब्से बड़ी शक्ति होती है छोड़ने की हिम्मत, कि आप में वो शक्ति है कि आप कोई चीज छोड़ सकें, लेना तो सब कुछ हर चीज चाहता है, शाइद मैं भी चाहता हूँगा, कि मुझे सब कुछ मिल जाए, लेकिन बहुत कम ऐसे व्यक्ति होते हैं, जो छोड़ने कि हिम्मत रखें, सचिंटेंडल कर, जिने बोला ना क्योंको कितने 20 करोड या 30 करोड पर ओफर हुए थे, लेकिन उने अपने फादर को प्रॉमिस किया था कि मैं कभी भी गुटके की, या फिर कभी भी पानमसाले की आड़नी करूँगा, 20 करोड पर छोड़े ना, तभी व कोई सवाल पूछा होगा, क्योंकि ये सवाल इसलिए पूछा है, जरूरी है कि ये जो क्रिकेटर्स हैं, ये भारत में बड़े रोल बॉडल होते हैं, लोग नेताओं से ज़्यादा, एक्टर से ज़्यादा इन पर भरोसा करते हैं, और आप कभी मौका मिले आपको इंटर् सारी बाते करते हैं, लेकिन एक खिलाडी के तौर पर क्या आपको लगता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में मैच होना चाहिए, और मैं हमेशा मानता हूं कि कोई क्रिकेट मैच, कोई भी इवेंट हमारे जवानों की जिंदगी से बड़ा नहीं है, कोई भी, कोई भी इ इसी तरीके का इवेंट चाहिए वो, आपने जैसे ही बोला, अधर भारत माता की जय के नारे आ गए, यही पब्लिक सेंटिमेंट है, देखे आप भारत माता की जय की जगए, अगर आप भारत माता को जय करेंगे न, आपको भारत माता की जय बोलने की जरूत नहीं पड़े कि भारत माता को जैए करना मतलब यहाँ पर लड़कीया भी बैठी है जो यहाँ पर लड़के बैठे अगर आप इनकी इजद करना सीखेंगे वह असली भारत माता को जैए होगी तो जी इंडिया पाकिस्तान का मैच या फिर कोई भी स्पोर्डिंग इवेंट इसले नहीं होना चाहिए जब तक ये क्रॉस पॉर्डर टेरिरिजम खतम नहीं होता फिर आप मुझसे अगला सवाल ये पूछेंगे कि क्या पाकिस्तान को इंडिया से वर्ल्ड काप खेलना चाहिए देखें वर्ल्ड काप और बायलाटरल में जमीन आसमान का फरक है बायलाटरल दो देशों के बोर्ट डेसाइड करते हैं और बहुत बार अभी जब भारत अगर पाकिसान इंडिया आती है वर्ल काप खेलने के लिए तो फिर ये बोला जाएगा कि देखिए जी फिर से भारत खेलना शुरू हो गया वर्ल काप और आई सी सी इवेंट्स आई सी सी कंट्रोल करता है बाइलाटरल सीरीज दो बोर्ट कंट्रोल करते हैं तो जहां बी सी सी आई का सवाल है बी सी सी ने अपना स्टांड बिल्कुल क्लिया कर दिया है कि बाइलाटरल टॉर्नमेंट्स नहीं होंगे ICC events में BCCI का किसी तरीके का कोई रोल नहीं होता तो जब ये सोशल मीडिया पे या बाकी जगाओं पे बोला जाता है कि देखें फिर भारत ने खेलना शुरू कर दिया या फिर एक व्यक्ति ने बोला थे कि नहीं होना चाहिए वह आपर कॉमेंटरी कर रहे हैं लेकिन reality ये है कि ICC में किसी का control नहीं होता लेकिन पीसी भी बार-बार धंकी को देता है अगर आप नहीं आँगे तो हम भी नहीं आएंगे उनकी मर्जी है PCB के हैसियत कैसी है देखें मैं PCB के बारे में नहीं जानता और अल्टिमेटली अगर किसी से भी आप सवाल पूछेंगे तो सिरफ भारत ने नहीं बोला In fact, श्रीलंका ने मना कर दिया, अफगानिस्तान ने मना कर दिया कि हम भारत के साथ हैं अगर आप न्यूट्रल वेन्यू पे खिलना चाहते हैं एक सवाल, पाकिस्तान के टीम आपको बहुत मिस करती है वो कहते हैं कि आप गौतम गंबीर नहीं खेलते हैं हमारे साथ ऐसा क्यों है और भारत की टीम भी आपको मिस करती है अभी इर्फान पठान के हमने वो बाइट चलाई जिसको उनने बोला उनने बोला कि जब भी पाकिस्तान के खिलाफ मैच उता था हम तो गौतम गंबीर को खुलाच बोलादे थे ये जूट है पुझ से जादा लड़ाई तो वो लड़ते थे क्योंकि दिखाई मेरी लड़ाई जाती थी क्योंकि टी आर्पी जादा मिलती थी मुझसे जादा लड़ाईयां तो इर्फान पठान ने लड़ी है अच्छा आप बोलते हैं क्या थे उनको मतलब अगर बतारा जाए ये सच आप इर्फान पठान को किसे दिन स्चोपे बला लाई तो अफरीदी से हुई आपकी अफरीदी से हुई लड़ाई लेकिन इर्फान पठान की तो मुझे लगता है पांच ये खिलाडियों से हो रखी है लड़ाई लेकिन वो दिखाई नहीं जाती थी मेरी लड़ाईयां दिखाई जाती है वो ही फरक है सरफ मतना बोला जाता कि पाकिस्तान के मैश में आप एंग्री मैन बन जाते हैं अब कुछ निहएं इंफाक्ट मेरी शेह य्टा करनावी बुर्ट में ञपनी खुई घोऑ पाकिस्तान का मैच हो तो एक पोस्टर चार पोस्टर में जरूर दिख जाते हैं जिसमें कहते हैं एक गंबीर काफी है यह आप लोग पी जाना चाहेंगे ना यह मीडिया को टी आर पी मिलती है और कोई कारण नहीं है अब मैं बॉलिवूड और क्रिकेट पर आता हूँ हमने बॉलिवूड और क्रिकेट की बड़ी जोड़ी देखी है मनसूर अली खान शर्मीरा ठैकोर हर्वजन सिंग गीता बसरा विराट कोली अनुष्का शर्मा केल रहुल आज के युगमे और अथिया शेटी इसको आप कैसे मानते हैं और क्या आपका जुगाव कभी बॉलिवूड के साथ नहीं रहा नहीं मैं बहुत खुश हूं अपनी जिंदगी में और दूसरी चीज एक बहुत परसनल अल्टिमेटी बहुत परसनल डिसेजिंस हैं औ और देखे जो जिन भी लोगों का अपने नाम लिया सब खुश रहने चाहिए मेरी यही बगवान से परातना है कि वो खुश रहे और अगर वो खुश हैं उससे बहतर कोई भी चीज नहीं हो सकती तो कभी आपका जुगाव नहीं रहा कभी बॉलिवूड से कभी आप जाते आते हों कुछ डिके ना में पाटी करता हूं जी ना मैंने आज तक अल्कॉहल टेस्ट करी ना मैंने आज तक सिगुरेट काफी पी वह おथ क्या पीते हैं और यह आप यह आप किसी भी खिलाडी से भी पूछ सकते कि उन्होंने कभी ना मैंने चाय टेस्ट करी ना कॉफी तो जब मेरे को कोई इस तरीके का कोई शौक ही नहीं था तभी मैंने आपको बोला मैं बहुत खुश हूं अपनी जिंदगी में क्योंकि मेरे पास बहुत अच्छी फैमिली है दो बची है मेरी वाइफ मेरे माधर मैं सिरिसली के ना आप किसी से भी नोच सकते हैं न बहुत बोरिंगी नेकिन दुबारा राजणी으 पर आते हैं पॉलिटिक्स पर आते हैं इस देश में नहीं संसत बनी आप भी वहाँ थे, मैं भी वहाँ था लेकिन जो politics उसको लेके हुई और जिस तरह की politics हुई Congress से लेके आम आदमी party तक अधिकतर opposition ने उसका boycott किया क्या कहना चाहते हैं ठीकिए इसके इलाबा उनके पास किसी तरीकी की कोई राजनीती रह नहीं गई है बॉयकाट करने के लाबा संसत बनाए वो ऐसा तो है नहीं कि आप बॉयकाट करें तो आप वहाँ पर जाके बैठेंगे नहीं जब सेशन होगा आप वहाँ पर जाके आग्यू भी करेंगे आप वहाँ जाके allocations भी लगाएंगे जी कोई चीज एक देश के लिए इतनी बड़ी चीज बन रही है आप जाके वहाँ पर बैठेंगे आप जाके वहाँ पर हिस्सा बनी है इतनी बड़ी celebration का आप बात कर रहे हैं मैं 2024 की बात करता हूँ 2024 में Modi versus all होता हुआ हम देख रहे हैं अर्विंद केजरिवाल से लेकर देकीश कुमार राहुल गांदी सब शायद एक मंच पर आएंगे Modi को हराने के लिए और जब आप भी सांसत का अगला चुनाव लड़ेंगे तो आपके सामने भी हो सकता है combined opposition है How do you see it? Modi versus all Bring it on इससे बेतर क्या चीज है और सामने वाला एक हो जब सामने वाले बीस वार आप अकेले खड़े हो तो वो लड़ाई में मज़ए अगर वो लड़ाई आप जीट सकते उससे बेतर लड़ाई ना पढ़ जाए कोई बात नहीं पुरे दम से लड़ेंगे सच्चाई के साल लड़ेंगे काम की तारीफ जनता हो या फिर क्रिक्स हो वो भी करते है नि आप़ी की पार्टी के एक विधायक है वो आपपर सवाल उठाते है दिखे ऐसा नहीं है की कि मेरे काम की तारीफ क्रिटिक्स भी करते हैं और मेरे काम की तारीफ मेरे कामों को क्रिटिसाइज भी बहुत लोग करते हैं मेरे पुलिटिकल करियर को अभी तक बहुत क्रिटिसाइज किया गिया और आम आदमी पार्टी तो करेगी लाजमी है वो हर तरीके से बीजेपी का विदायक क्यों कर रहा है? अब आखरी राउंड है और यह जो राउंड है यह तस्वीरों वाला राउंड है इसमें हम कुछ तस्वीरे दिखाएंगे और पहले राउंड की तस्वीरे आती है पहली तस्वीर आ रही है यह देखते कौन सी है? राहुल गांदी क्या कहना चाहते है आप इनके बारे में? देखें मैं बहुत जानता नहीं हूं इसके मैं को किसी भी व्यक्ति के बारे में परसनली बोलना अच्छा नहीं लगता लेकिन सिरफ मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि आप लड़ाई अपनी जमीन पर रहके लड़ी देश से बाहर जाके नहीं क्यों कि मैं को यही चीज सिख अच्छा ही बोलना अगर आपको क्रिटिसाइज करना है तो वापिस आके करना है और यह मैं 17 साल का था आज मैं 31 साल का हूं मैं इसलिए नहीं कहरा आप तो 17 साल में वो समझ गयते हैं तो 50 से उपर हो चीज़िए मैं इसलिए वो मेरा अलग प्रोफेशन था मैं उस टाइम क्रिकेटर था यह नेता है आपके बहुत आप पहसं करते हैं अर्विंद केजरिवा मेगा लुमेनियाक यह कहना चाहते हैं इसका मतलब भी समझा देता हूं जी एक लाइन तो बड़ा मुश्किल है मेगा लुमेनियाक का मतलब होता है जो अपने से उपर किसी और को नहीं अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है गौतम गंभीर विराथ कोली यह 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 शायद वही तस्वीर है जिसमें आपने अपना मैन अप्धा मैच शायद दे दिया था लॉड फ रिस्पेक्ट वाट इस डान फूर इंडिया बहुत शांदा बहुत शांदा शांद अब ऑगला राउंड कोली और गंगुली में से जादा एग्रेशिव कैप्टन कौल था मैं ना जादा गोली के अंडर खेला नहीं मैं गांगोली के अंडर खेला तो बड़ा मुश्किल है इस सवाल का जवाब देना अप मैं से उनके बारे में पूछी कि मैं सबसे अग्रेसिव कप्तान किस के अंडर खेला था मैं उसका जवाब शाया देए किस के अंडर अनिलकु अगला सवाल है सिसोदिया और सतेन्द जैन में से ज़्यादा कट्टर इमांदार कौन है भुब्ली राउंड है इसका नाम ही भुब्ली राउंड है देगे इसका जवाल तो मुझे तेहाड में जाना पड़ेगा तब ही दे पाऊंगा और आपका कोई विचार नहीं है अगला राउंड जो है वो है गर्ल्स वर्सिज गंभीर और कुछ लड़किया है वो सवाल पूछ राचाती है क्या सवाल है आपके पूछ रखती है एक एक करके सब्सक्राइब करें पूछ रखती है तो पहली है अनुष्का शर्मा और तीसरी है परनीती चोपड़ा तो कौन सी फेवरेट आपकी अब बताईए बहुत जादा मूवी देखी नहीं में को अक्षिटी आलिया भट की गंगुभाई काठिया वार बहुत अच्छी लगी तो परनीती दिपिका और अनुष्का मेंसे को अगरेको अभी याद आए तो परनीती चोपड़ा विकॉस केसरी में उनकी बहुत अच्छी आक्टिंग थी एक और सवाल है जी-जी-जी-पूछे सवाल क्या है स solve अब से यह कि जब आपकी वाइफ नताश्रमाम अपसे नाराज हो जाती है तो आप उन्हें कैसे मनतें यह HOँने केसे मनतां मैं अच्छी मनता नहीं हो تو अपने अपए ठीक हो जाते हैं मेंको मेंको मनाने की ज़्एना पारिकित नहीं और वह बहुत। जादा नाराज कोई जादा मनानी की जूरुत पड़ी कभी गाना वाना भी निगाया उनके लिए ना गाया ना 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 जिए ना मनाया जलिए एक और सवाल सर आपकी शादी में सबसे पहले किसने किसको प्रॉपोस किया था आप बताईए आप तो मुझे गए थे कि यह जाला बड़ी बांसर दें जो मैं अभी आउीपिल में खेल के आया हूँ उससे बड़ी यह बताईए नताशा ने नताशा ने पुस्थिए चलिए आप लोगों ने कई सारे सवाल पूछे आप यहां पर एक कई लोग है जो कुछ ख्वाइश भी रखते हैं वही क्या है आपकी ख्वाइश सर हमारी ख्वाइश सब्सक्राइब है और आपको देख रहा है लेकिन मेरा एक तमन्ना है कि सर मैं गिन फेकू और आप कोई सिक्स या कोई बाउंडरी मारें बाउंडरी मारें स्टूडियम में हमारी लाइट टुडवाएंगे आप लिकिन मेरी गंबीर साब आपसे गुजा गुवारा साब कि आपके अंकिर तिवारी तो अंकिति तिवारी में कमेंटेर गैप करो तो अंकित वारी गॉतम गंभीर को बॉल डाने जारे है तो यह वापन मंगरिंद को सब्लप अंकित थिवारी Declaration Larry labor मेरी जगा आप कमेंटरी करना भी वोल्ड कप आने वाला है ठीक है चलिए मुझे कोई मौका देखा तो मैं जरूर्ट ट्राइ करूंगा आपका बहुत-बहुत शुक्रिया गौतम गंबीर हमारे साथ आने के लिए बात करने के लिए और तिवारी जी आपका भी बहुत बहु चक्र कोई है तो वो गौतम गंबीर है